हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों YouTube की तरफ से दो नए अपडेट सामने आ रहे हैं। अब दोस्तों ये दोनों ही अपडेट कमाल के होने वाले हैं। पहला जो अपडेट है वो थोड़ा सा छोटा अपडेट है दोस्तों, लेकिन दूसरा जो अपडेट है वो काफ़ी कमाल का अपडेट होने वाला है। अब क्या अपडेट है, आपको इससे क्या बेनिफिट होगा, वो सारी चीज़ें मैं आज आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो आपको वीडियो को ज़रा भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को कंप्लीटली और ध्यान से देखना है। आखिरकार अपडेट आए क्या है। देखिए दोस्तों, YouTube जब कभी भी कोई अपडेट देता है तो यहाँ पर क्रिएटर्स को ज़्यादातर उससे फ़ायदा ही होता है, क्योंकि YouTube जब कभी भी आपको अपडेट देगा तो YouTube update इसीलिए देता है ताकि क्रिएटर्स इनसे फ़ायदा उठा सकें, ना कि क्रिएटर्स को इनसे नुकसान हो। लेकिन दोस्तों YouTube कभी कभी ऐसे अपडेट भी दे देता है जिनसे क्रिएटर्स को नुकसान भी हो जाता है। कभी कभी क्रिएटर्स को ये अपडेट पसंद भी नहीं आते हैं, तो क्रिएटर्स को इनसे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो जाता है। लेकिन YouTube हमेशा जब अपडेट देता है तो वो क्रिएटर्स के फ़ायदेमंद के लिए ही देता है। तो दोस्तों अब ये जो नए दो अपडेट आए हैं वो काफ़ी अच्छे अपडेट हैं, इनसे आपको कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। सीधी भाषा में मैं आपसे कहूँ कि इनसे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो सबसे पहले दोस्तों अब हम ये जानेंगे कि आखिरकार अपडेट आया क्या है जिससे हमें दोस्तों कोई भी नुकसान भी नहीं होगा और ये अच्छे अपडेट भी होने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक क्रिएटर हैं तो आपको अपडेट्स के बारे में जानते रहना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों क्रिएटर्स को जब तक अपडेट्स के बारे में, पॉलिसीज़ के बारे में पता नहीं चलेगा तो वो गलतियाँ करता रहेगा और गलतियाँ करता रहेगा तो वहाँ पर उसका जो चैनल है वो ख़त्म भी हो सकता है, यानी कि यूट्यूब से उड़ाया भी जा सकता है। तो आपको अपडेट्स को हमेशा देखते रहना है, पॉलिसीज़ को हमेशा देखते रहना है कि कहीं कोई पॉलिसी चेंज तो नहीं हुई है या फिर कोई ऐसा अपडेट तो नहीं आया है जिससे मेरा जो चैनल है वो YouTube से उड़ा ही दिया जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार ये नए दो अपडेट कौन से आए हैं। और दोस्तों पहला जो अपडेट है वो मैं आपको वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर दिखाने वाला हूं कि आखिरकार जो पहला अपडेट है वो क्या आया है, और जो दूसरा अपडेट है वो मैं आपको अपने पी सी पर ले जाकर दिखाऊंगा कि आखिरकार दूसरा जो अपडेट है वो क्या है। तो दोस्तों बिना समय गवाए, बिना किसी देरी के आज की इस नॉलेजफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। चलते हैं अपनी स्क्रीन पर।
तो दोस्तों पहला जो अपडेट है मैं आपको दिखा देता हूँ वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर। सबसे पहले हम चलते हैं अपने वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर। वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर जाने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको मेरे चैनल का डैशबोर्ड है वो देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों अब किसी भी वीडियो को ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको पहले तीन ऑप्शन देखने को मिलते थे। सबसे पहला विजिबिलिटी, उसके बाद मोनेटाइजेशन और उसके बाद रेस्ट्रिक्शन, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपकी वीडियो में कोई कॉपीराइट वगैरह तो नहीं है या फिर कॉपीराइट कंटेंट वगैरह यूज़ तो नहीं किया है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते थे कि आपकी वीडियो में कोई कमी तो नहीं है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है क्वालिटी का। आपको यहाँ पर क्वालिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहले आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था। अब आप यहाँ से अपनी वीडियो को देख सकते हैं कि आपकी वीडियो है वो किस क्वालिटी में यहाँ पर अपलोड हो चुकी है।
S D quality, H D quality, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं किस क्वालिटी में आपकी वीडियो यहाँ पर जा चुकी है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा फीचर है। पहले आपको डेस्कटॉप वगैरह में वहाँ पर शो होता था ये एच डी एच डी वगैरह जो भी है सारी चीज़ें आपकी वीडियो की क्वालिटी है वो सारी चीज़ें आपको पी सी या डेस्कटॉप पर ही शो होती थी, लेकिन वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर ही आपको ये देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आगे आने वाले समय में यूट्यूब स्टूडियो के अंदर ही आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो आप क्रोम में यूज़ करते हैं, क्योंकि वाई टी स्टूडियो के अंदर आए दिन अपडेट्स आते ही जा रहे हैं। अब दोस्तों आप बढ़ते हैं हम अपने दूसरे नए अपडेट की तरफ के आखिरकार हमारा जो दूसरा नया अपडेट है वो कौन सा है।
तो दोस्तों दूसरा जो अपडेट है वो आपका यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये मेरे चैनल का यहाँ पर आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पर मेरा चैनल का नेम आ रहा है Technical Mittal, आप देख सकते हैं, और नीचे यहाँ पर मेरा एक चैनल का हैंडल आ रहा है जो कि आप देख सकते हैं। कुछ समय पहले एक यहाँ पर अपडेट आया था यूट्यूब की तरफ से कि सबको अपने चैनल का एक हैंडल मिलेगा। जिस तरीके से आप इंस्टाग्राम वगैरह पर अपना यूज़र नेम रखते हैं उसी तरीके से यूट्यूब पर भी आपको एक यूज़र नेम यानी कि हैंडल देखने को मिलता है। जैसे at the rate technical Mittal मेरा लिखा हुआ है, ऐसे ही आपके चैनल पर, आपके डेस्कटॉप पर, आपके पीसी पर देखने को मिल जाएगा। या फिर आप क्रोम में अपने यूट्यूब को लॉगिन करेंगे, अपने चैनल को देखेंगे तो वहाँ पर आपको इस तरीके से हैंडल देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों ये हैंडल है, पहले केवल इंग्लिश में ही आपको यहाँ पर शो होता था, लेकिन दोस्तों अब आप इस हैंडल को मल्टीपल लैंग्वेज में भी देख सकते हैं, मल्टीपल लैंग्वेज में कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप हिंदी में चाहे हिंदी में कर सकते हैं, इंग्लिश में चाहे इंग्लिश में रख सकते हैं, किसी और भाषा में चाहते हैं तो वो उस भाषा में रख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों यूट्यूब का जो है मेल आया था मेरे पास, तो मैंने इस अपडेट को देखा था, मैं आपको वो मेल भी अभी दिखा देता हूँ स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं अपने मेल को दिखाने वाला हूँ।
तो दोस्तों देखिए यही वो मेल है, hi technical Mittal, we are expanding language support for YouTube handle, if you are happy with your current handle no action is required, otherwise review and update your channel handle to preferred language. यानी कि दोस्तों अब आप अपने लैंग्वेज को भी बदल सकते हैं, अपने हैंडल में जो भी लैंग्वेज आपने डाल रखी है उसके अलावा आप और कोई भी लैंग्वेज है उसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आप इसको पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं। मैं ज़्यादा इसको पढ़ूंगा समझाऊंगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, आप इसको यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर आप इसको चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर रिव्यू और हैंडल यानी कि आप अपने हैंडल को रिव्यू में भी डाल सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह आ रही है तो इसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं ज़्यादा यहाँ पर समझाऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। तो दोस्तों यही दो नए अपडेट्स हैं, आपको ये अपडेट्स कैसे लगे हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।
तो दोस्तों यही YouTube के दो नए अपडेट हैं। इन दोनों अपडेट्स में से आपको सबसे अच्छा अपडेट कौन सा लगा है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और सो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों आज की इस नॉलेजफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली ही वीडियो में आपके लिए कुछ नॉलेजफुल एंड इंटरेस्टिंग लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।